हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम चैप्टर टेन क्षेत्रमिति प्रश्नावली दस पॉइंट एक से क्वेश्चन नंबर फोर और फाइव सोल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, बत्तीस सेंटीमीटर लंबाई और इक्कीस सेंटीमीटर चौड़ाई वाले एक फ़ोटो को लकड़ी की पट्टी से फ्रेम करना है। आवश्यक लकड़ी की पट्टी की लंबाई ज्ञात कीजिए। तो देखिए, मान लीजिए ये फ़ोटो है जिसकी लंबाई बत्तीस सेंटीमीटर और चौड़ाई इक्कीस सेंटीमीटर है। अब कहा गया है कि इस फ़ोटो को लकड़ी की पट्टी से फ्रेम करना है। तो देखिए, जो लकड़ी की पट्टी है वो इस फ़ोटो के चारों ओर लगेगी तभी फ्रेम होगा। तो हमें अब बताना है कि इस लकड़ी की पट्टी की लंबाई क्या होगी। तो देखिए, लकड़ी की पट्टी की लंबाई जो है इस फ़ोटो के परिमाप के बराबर होगी। जितना इस फ़ोटो का परिमाप होगा उतनी ही लकड़ी की पट्टी की लंबाई होगी। तो अब हम क्या करेंगे, इस फ़ोटो का परिमाप निकालेंगे। तो देखिए, फ़ोटो की लंबाई बराबर बत्तीस सेंटीमीटर, फ़ोटो की चौड़ाई बराबर इक्कीस सेंटीमीटर। तो अब हमें क्या निकालनी है, आवश्यक लकड़ी की पट्टी की लंबाई। तो आवश्यक लकड़ी की पट्टी की लंबाई, तो देखिए लकड़ी की पट्टी की लंबाई किसके बराबर है, फ़ोटो के परिमाप के बराबर। तब हम फ़ोटो का परिमाप निकालेंगे। देखिए जो फ़ोटो है वो आयताकार है, क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पर जो लंबाई और चौड़ाई है वो अलग अलग दी गई है। अगर एक ही दी होती तो यानी फ़ोटो वर्गाकार होती, ठीक है। तो जो फ़ोटो है वो आयताकार है, तो इसीलिए यहाँ पर आयत के परिमाप का फॉर्मूला लगेगा। क्या फॉर्मूला होता है, दो गुणा ब्रैकेट में लंबाई जमा चौड़ाई। तो दो गुणा ब्रैकेट में लंबाई क्या दी गई है, बत्तीस सेंटीमीटर, तो यहाँ आ जाएगा बत्तीस सेंटीमीटर, फिर प्लस चौड़ाई क्या दी गई है, इक्कीस सेंटीमीटर, तो यहाँ लिखेंगे इक्कीस सेंटीमीटर, फिर बराबर दो गुणा बत्तीस जमा इक्कीस, बत्तीस में इक्कीस जोड़ेंगे कितना आएगा, तिरपन सेंटीमीटर। तब देखिए तिरपन को दो से गुणा करेंगे तो क्या आएगा, 106 सेंटीमीटर आएगा। तो आवश्यक लकड़ी की पट्टी की लंबाई क्या है, 106 सेंटीमीटर। तो उस फोटो को फ्रेम करने के लिए हमें कितनी लकड़ी की पट्टी चाहिए, 106 सेंटीमीटर। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, एक आयताकार भूखंड की लंबाई और चौड़ाई क्रमशः जीरो दशमलव सात किलोमीटर और जीरो दशमलव पाँच किलोमीटर है। भूखंड यानी भूमि का टुकड़ा। तो एक आयताकार भूखंड है जिसकी लंबाई 0.7 किलोमीटर और चौड़ाई 0.5 किलोमीटर है। इसके चारों ओर एक तार से चार पंक्तियों में बाड़ लगाई जानी है। आवश्यक तार की लंबाई ज्ञात कीजिए। मान लीजिए एक आयताकार भूखंड है जिसकी लंबाई 0.7 किलोमीटर और चौड़ाई क्या है 0.5 किलोमीटर। अब कहा गया कि इस आयताकार भूखंड के चारों ओर से जो एक तार से चार पंक्तियों में बाड़ लगाई जानी है। बाड़ लगाई जानी यानी आपने कई बार खेतों में देखा होगा, खेतों के चारों तरफ जो है कांटेदार तार बिछी होती हैं, उनसे ही बाड़ लगाना कहते हैं। तो इसी तरह इस आयताकार भूखंड के चारों ओर भी जो है एक तार से चार पंक्तियों में बाड़ लगाई जानी है। यानी पहले एक पंक्ति में बाड़ लगाई, ठीक है, फिर दूसरी पंक्ति में बाड़ लगाई, फिर तीसरी पंक्ति में बाड़ लगाई, फिर चौथी पंक्ति में बाड़ लगाई। यानी इस तरह से चार बार जो है एक तार से इस आयताकार भूखंड के चारों ओर बाड़ लगाई जानी है। तो हमें उस तार की लंबाई बतानी है कि हमें कितनी लंबी तार की ज़रूरत होगी। तो देखिए इसके लिए हमें इस आयताकार भूखंड का परिमाप पता होना चाहिए। क्यों? क्योंकि इस आयताकार भूखंड के चारों ओर बाड़ लगाई जानी है ना, तो इस आयताकार भूखंड का परिमाप पता होना चाहिए। जितना इस भूखंड का परिमाप होगा उतना ही एक पंक्ति में तार की लंबाई होगी। तो देखिए आयताकार भूखंड की लंबाई क्या है? जीरो दशमलव सात किलोमीटर और आयताकार भूखंड की चौड़ाई क्या है? जीरो दशमलव पाँच किलोमीटर। तो पहले हम क्या निकालेंगे? आयताकार भूखंड का परिमाप। तो आयताकार भूखंड का परिमाप, आयत का परिमाप निकालने का फॉर्मूला क्या है? दो गुणा ब्रैकेट में लंबाई जमा चौड़ाई। तो दो गुणा ब्रैकेट में लंबाई क्या दी गई है? जीरो पॉइंट सात किलोमीटर प्लस चौड़ाई क्या दी गई है? जीरो पॉइंट पाँच किलोमीटर। तो देखिए दो गुणा, अब जीरो पॉइंट सात और जीरो पॉइंट पाँच को प्लस करेंगे तो प्लस करने पर क्या आएगा? तो देखिए इन दोनों को प्लस करेंगे तो सात प्लस पाँच बारह, बारह का दो हासिल आई एक, तो यहाँ क्या आएगा एक, और यहाँ दशमलव के नीचे दशमलव, तो क्या आया एक दशमलव दो, या कह लीजिए एक पॉइंट दो किलोमीटर। तो इन्हें प्लस करने पर क्या आया एक पॉइंट दो किलोमीटर। अब देखिए दो को एक एक पॉइंट दो किलोमीटर से गुणा करना है, तो थोड़े समय के लिए इस दशमलव को या इस पॉइंट को भूल जाइए। तो ये बारह है और ये दो, बारह को दो से गुणा करेंगे क्या आएगा बारह दूनी चौबीस। अब यहाँ देखिए पीछे से एक अंक के बाद दशमलव है, तो यहाँ भी पीछे से एक अंक के बाद दशमलव आएगा, तो एक अंक के बाद यहाँ दशमलव आएगा, तो क्या आया दो पॉइंट चार किलोमीटर। तो आयताकार भूखंड का परिमाप क्या आया दो पॉइंट चार किलोमीटर। तो अब देखिए जितना इस आयताकार भूखंड का परिमाप आया है उतना ही एक पंक्ति में तार की लंबाई होगी। तो देखिए एक पंक्ति में आवश्यक तार की लंबाई कितनी है दो पॉइंट चार किलोमीटर, यही होगी एक पंक्ति में आवश्यक तार की लंबाई। पर हमें तो चार पंक्ति में आवश्यक तार की लंबाई बतानी कि चार पंक्तियों में बाड़ लगाने वास्ते कितनी लंबी तार चाहिए। तो चार पंक्ति में आवश्यक तार की लंबाई, इसके लिए हम क्या करेंगे, इसे चार से गुणा कर देंगे। तो चार गुणा दो पॉइंट चार किलोमीटर। तो एक पंक्ति में आवश्यक तार की लंबाई दो पॉइंट चार किलोमीटर, तो चार पंक्ति में आवश्यक तार की लंबाई के लिए इसे हमने चार से गुणा कर दिया। तो देखिए थोड़े समय के लिए दशमलव को भूल जाइए, तो ये चौबीस है और ये चार है, चौबीस को चार से गुणा करेंगे क्या आएगा छियानवे। यहाँ देखिए पीछे से एक अंक के बाद दशमलव, तो यहाँ भी एक अंक के बाद दशमलव आएगा, तो यहाँ दशमलव आ जाएगा, तो क्या आया नौ दशमलव छः किलोमीटर।
तो चार पंक्ति में आवश्यक तार की लंबाई क्या है? नौ दशमलव छः किलोमीटर। तो उस आयताकार भूखंड के चारों ओर चार पंक्तियों में बाड़ लगाने के लिए हमें 9.6 किलोमीटर तार की आवश्यकता होगी। तो ये था क्वेश्चन नंबर फाइव। आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर फोर और फाइव सोल्व करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you.